हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब आशा करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे मेरे इस एम वाइकर्स न्यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है और मैंने अपनी अपाची आटी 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 पोर भी और होंडे सब्सक्राइब दोनों वाइकों का ओफ रोटिंग ट कर दो कि देख सकते हैं दोस्तों कि इसमें कितना पई है इसका पानी में जा चुका है फिर भी आसानी से भी निगलती मैं आपको एक्जम्बल करें मिलब ट्रेक्टिकल करके दिखाता हूं यह देख लिगाइज हिए के दिखी निकल लें और आके की टिखड़या आ आजए इन नहीं कमें तुछ झाल कि आम ये आब देख सकते हैं अ धा है अब भी ये पत्त ये पानी में जा चुके है और मैं फिर से निकालने जा रहां हो। यह देखी कितनी आसानी से निकाला है और सब लोग कहते कि हॉंड़ एस्पी में ऑफ रोड़िंग के मामले में बेकार है कुछ भी है टैर पतले हैं सब कुछ भी नहीं है आप इसे आरहा आसानी से निकाले बास आपको एक्सपीरेंस होना चाहिए आप देख सकते कि मैं अपन इंगा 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 इंग तेस्ट कर रहा हूं आप देख सकते हैं कि टायर कितने पानी में जा सुपी और यह देखे पीछे और अमनों कितने पानी में है और बड़ा इंज्रायमेंट हो रहा है दोस्तों और अब यहां को प्रेक्टिकल करके दिखाता हूं अब यह अब यह हमारे मुकेश भाई वहां से चल चुके हैं और यह आ रहें अपनी अपाची आटीर बैं 64 वी बीशिक्स बाइक को लेकर और आप देख सकते हैं कितनी आसानी से वाइक चलिया आ रही है कि यह देख सकते हैं कितने की चड़ में निकाल दिया इन्होंने बाई ने और कितनी आराम से निकाल आई हुआ है वो पीछे वो गाड आया रहा है ना इसका वाई दर इस साइट से अग्रिप भर्या रही है ना टायर होगी कर दो पाल आया रहा है ना दो जो पाल चलिए झाल आया है